झटपट दुकान, स्टोर बनाने से आपके स्टोर को हर घर तक ले जाने तक। बिग ब्लिस, बिग ब्लिस, हर कारोबारी की खुशियों की चाबी, खुशियों की अपनी दुकान।
पर देख लिया मैंने अजय जी। यहीं से अजय जी बात करें अगर कॉटन की तो MCX cotton देख रहे हैं 36,830 पर ट्रेड करती नजर आ रही है। 37,000 के भी पार हमने कीमतें कॉटन की जाते हुए देखी, अब फिर से देख रहे हैं कि वही 37,000 की ओर जाती हुई नजर आ रही हैं कीमतें। आपको यहाँ से क्या लगता है, क्या यहाँ से कॉटन 37,000 के भी पार जाती नजर आ सकती है अभी हाल फिलहाल के अंदर?
देखिए, कॉटन में हमने सीआई के फिगर्स का एक थोड़ा कंसर्न बना था कि क्या फिगर्स आएंगे।
जी।
हमने देख लिया 348 के फिगर्स आए हैं, जबकि फिजिकल मार्केट प्लेयर्स की बात करें तो 320 के ऊपर कोई बता ही नहीं रहा है।
हम्म।
तो एक चीज तो क्लियर है, इस बार प्रोडक्शन साइज हमारी काफी कम है।
हम्म। जी।
सेकंड, अगर हमने कहीं ना कहीं अगर डिमांड की बात करें तो क्वार्टर 3 क्वार्टर 4 में अपैरल डिमांड काफी सीवियरली हाई रही है। तो I think एक तरफ डिमांड इंप्रूव हो रही है, global balance sheet, domestic balance sheet भी टाइट है। खाली ये कंसर्न है कुछ एसोसिएशन ने मांग की थी कि फ्यूचर्स को बैन कर देना चाहिए या इंपोर्ट ड्यूटी में रिलीफ की बातें हो रही है। तो ये जो फैक्टर है ये मार्केट को थोड़ा सा हाई लेवल पे प्रॉफिट बुकिंग के लिए कंपेल कर रहा है। बट आप देखिए इंटरनेशनल में आइस कॉटन 120 के ऊपर निकल चुका है।
हम्म।
टेक्निकली हमें लगता है कि ये 138 140 की तरफ बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। डोमेस्टिक मार्केट पे ऑलरेडी हमने ये रैली बन चुके हैं, तो I think एक कंसोलिडेशन का फेज कॉटन के लिए स्टार्ट हो चुका है। बजट में उम्मीद जताई जा रही है कि टेक्सटाइल इंडस्ट्री को रिलीफ देने के लिए इंपोर्ट ड्यूटी में कुछ चेंजेस किया जा सकता है। तो मुझे लगता है मार्केट अब थोड़ा सा कंसोलिडेट करेगा, बट हाँ अभी भी मार्केट जब तक 32,000 के ऊपर मेंटेन है टेक्निकली काफी साउंड है। जो ऊपर में 42 से 44,000 के बीच में कॉटन का भाव, जबकि कपास में भी हमें लगता है कि 22,500 से 23,000 का लेवल एज ऑफ now दिखाई दे रहा है। तो ओवरऑल मुझे लगता है कि कॉटन में अभी भी बने रहना चाहिए।
हम्म।
हाँ, थोड़ा कंसोलिडेशन रहेगा बजट को लेकर भी, या फर्स्ट वीक ऑफ फरवरी में ये रेंज बाउंड रहेगा, बट कभी भी ये बड़ा उछाल ले सकता है।
जी।
अभी भी मंदी के कोई ऐसा आसार नहीं दिख रहे कि मार्केट के अंदर कुछ बड़ा फॉल आ जाए।
जी। तो यानी कि कॉटन में भी जो आगे तेजी का रुझान रहेगा लॉन्ग टर्म में, वो भी तेजी का रहेगा। 40 से 44 हज़ार तक का टारगेट देखने को मिल सकता है कॉटन के अंदर।
टैक्स से जुड़ी परेशानियों से आपके कारोबार का पूरा विवरण तैयार करने तक। बिग ब्लिस, हर कारोबारी की खुशियों की चाबी, खुशियों की अपनी दुकान।